पैसे पेड़ पर तो नहीं उगते, लेकिन सही तरीके से बचत और इन्वेस्ट किया जाए तो बढ़ ज़रूर सकते हैं। अपने मंथली इनकम से खर्चों को निकाल कर जितने पैसे बचा लिया जाता है उसे saving कहते हैं। मान लो आप चालीस हज़ार रुपये महीना कमाते हैं और आपके कुल खर्चे पच्चीस हज़ार रुपये हैं, तो पंद्रह हज़ार रुपये आपके saving हुए। सारे खर्चों के बाद जो रकम हम बचा पाते हैं उसे saving कहते हैं। investing इसी saving को बढ़ाने की प्रक्रिया है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए आपने तीन साल में पंद्रह हज़ार रुपये हर महीने बचाकर साढ़े पाँच लाख जमा किए। उन पैसों से आपने किसी डेवलपिंग एरिया में सस्ते रेट में ज़मीन खरीद लिया। अब अगले तीन सालों में उस ज़मीन की कीमत काफ़ी बढ़ सकती है, यानी कि आपके बचत के साढ़े पाँच लाख काफ़ी बढ़ सकते हैं। इसको इस तरह से भी समझा जा सकता है, saving रॉ मटेरियल है और investing उस रॉ मटेरियल में वैल्यू एडिंग की प्रक्रिया है। शुरुआत saving से ही करना पड़ता है और फिर उसे सही तरीक़ों से इन्वेस्ट करके उसको दो गुना, पाँच गुना, दस गुना या फिर पचास गुना तक बढ़ाया जा सकता है। सेविंग्स पर इन्फ्लेशन, टैक्सेस और महंगाई का भरपूर असर पड़ता है, जिससे उस रकम की वैल्यू कम होते जाती है। इसलिए अपने बचत किए हुए पैसों को तीन साल से ज़्यादा समय के लिए saving अकाउंट्स या दूसरे saving इंस्ट्रूमेंट्स में नहीं छोड़ना चाहिए। जब कुछ saving इकट्ठा हो जाए तो उनको कहाँ और कैसे इन्वेस्ट करना है, इस पर ध्यान देना चाहिए। सेविंग्स और Investment एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। saving करके छोटे और शॉर्ट टर्म गोल को हासिल किया जा सकता है, जबकि इन्वेस्ट करके बड़े और लॉन्ग टर्म गोल को हासिल करना आसान हो जाता है। फ्रेंड्स, डिसिप्लिन के साथ रेगुलर Investment से कोई भी अपना फाइनेंशियल गोल कामयाबी के साथ हासिल कर सकता है। आशा है आपको video पसंद आया होगा। देखते रहिए और हम investing कॉन्सेप्ट समझने में आपकी पूरी मदद करेंगे।